Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस आज की वीडियो में मैं आपके साथ जशन की वीडियो शेयर कर रही हूँ, Heavy Hair Oiling की वीडियो शेयर कर रही हूँ With Parachute Hair Oil. तो होप गाइस आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को करें सब्सक्राइब। तो गाइस आज मैं पैराशूट हेयर ऑयल यूज़ कर रही हूँ। इसे मैंने अपने लोकल मार्केट स्टोर से बाय किया है। बहुत ही अच्छा वाला ऑयल है। काफ़ी टाइम से, मतलब बहुत ज़्यादा टाइम से मैं ये वाला हेयर ऑयल यूज़ कर रही हूँ। स्पेशली विंटर जब स्टार्ट होने वाले होते हैं, पूरी विंटर मैं इसी ऑयल को यूज़ करती हूँ। 200 हंड्रेड एम एल हमें इसकी क्वांटिटी मिल रही है एंड जस्ट नाइन्टी रुपीज़ इसका प्राइस है। बहुत ही अच्छा वाला ऑयल है। इस ऑयल से ना तो आपको हेयर फॉल की प्रॉब्लम होगी, ना ही इसकी फ्रेगनेंस जो है वो बिल्कुल माइल्ड है। इसकी एक्सपायरिंग डेट, इसकी शेल्फ़ लाइफ हमें बहुत अच्छी मिल रही है। काफ़ी टाइम तक आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और आप सबको पता है कि Parachute hair oil hundred percent pure coconut oil से बना होता है। इस ऑयल के जितने भी फ़ायदे, मतलब कि इतने ज़्यादा फ़ायदे हैं कि अगर मैं आपको फ़ायदे गिनवाने लग गई ना, हर हर एक अगर आपको हेयर फॉल की प्रॉब्लम है, स्कैल्प इन्फेक्शन है या फिर डेंड्रफ है, ईचिंग है, इसके अलावा अगर आपको कोई भी हेयर से रिलेटेड प्रॉब्लम है तो आप सिर्फ ये वाला ऑयल यूज़ कीजिए, आपको बहुत ही अच्छे वाले रिज़ल्ट देखने को मिलेंगे। बिल्कुल ट्रांसपेरेंट ये वाला ऑयल है, कोई भी कलर इसमें ऐड नहीं है, फ्रेगनेंस इसकी बिल्कुल माइल्ड है। तो आप सब तो जशन को काफ़ी टाइम से देख रहे हैं और आप सबको पता है कि पैराशूट ऑयल और मस्टर्ड ऑयल यही दो ऑयल है जो मैं उसे रेगुलर यूज़ करती हूँ। विंटर जैसे अब स्टार्ट है तो मैंने पैराशूट हेयर ऑयल यूज़ करना शुरू कर दिया है। जशन के बाल बहुत ज़्यादा लंबे हैं, बहुत ही ज़्यादा उसके बाल हैवी हैं, तो उसके बालों में हमेशा मुझे Heavy Hair Oiling ही करनी पड़ती है क्योंकि बहुत ज़्यादा ऑयल उसके बालों में लग जाता है। तो देखिए सबसे पहले मैं स्कैल्प पर अच्छी तरह से सेक्शन बाय सेक्शन मैं ऑयल लगा रही हूँ ताकि सारी स्कैल्प पर अच्छी तरह से ऑयल लग जाए। उसके बाद मैं लेंथ पर ऑयल लगाऊंगी, फिर मैं अच्छी तरह से मसाज करूंगी और उसके बाद tangles रिमूव करूंगी। जशन के बालों में ऑयलिंग एंड tangles रिमूव करने में कम से कम आधा पौना घंटा लग जाता है क्योंकि उसके बालों की लेंथ आप सबको पता है कि बहुत लंबी है, बहुत ज़्यादा ऑयल मुझे उसके बालों में लगाना पड़ता है। अब जैसे विंटर स्टार्ट है तो हफ्ते में एक बार ही मैं जशन को हेयर वॉश करवाऊंगी। समर में तो स्वेटिंग की प्रॉब्लम इतनी ज़्यादा होती है कि हफ्ते में दो बार मुझे मुझे उसे हेयर वॉश करवाना पड़ता है। तो देखिए सबसे पहले मैंने स्कैल्प पर ऑयलिंग की है। आप देख सकते हैं कि कितना कितना ऑयल मैं उसके बालों में लगा रही हूँ। अभी तो जस्ट स्कैल्प पर ऑयल लगा है, लेंथ पर ऑयल लगाना है। बहुत ज़्यादा ऑयल उसके बालों में लगता है। अगर उसके बाल इतने लंबे हैं, इतने हैवी हैं, उसकी वजह यही है कि मैं उसकी बहुत अच्छी तरह से ऑयलिंग करती हूँ। काफ़ी ज़्यादा ऑयल मैं उसके बालों पर लगाती हूँ। उसके बालों को बिल्कुल भी मैं गंदा नहीं रखती हूँ। अगर हम गंदे बालों पर ऑयलिंग करेंगे या फिर पूरा पूरा वीक दस दिन हम हेयर वॉश नहीं करेंगे तो हमें कभी भी हमारे बाल लंबे नहीं होंगे, बल्कि हमें हेयर फॉल की प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाएगी। अगर आप अपने बालों की लेंथ को इंक्रीज़ करना चाहते हैं तो आपको अपने बालों की प्रॉपर केयर करनी पड़ेगी। प्रॉपर केयर का मतलब ये नहीं है कि आपको बहुत ज़्यादा महंगे प्रोडक्ट यूज़ करने हैं, hair oil, shampoo, conditioner, serum, बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव प्रोडक्ट यूज़ करने से बालों को, बाल लंबे नहीं होते हैं। आप घर पर ही अपने बालों की अच्छी केयर करके अपने बालों को लॉन्ग, स्ट्रॉन्ग, हेल्दी बना सकते हैं। जैसे कि आप दो सालों से जशन को देख रहे हो, आप सबको पता है कि जशन के बालों में जस्ट और जस्ट मैं आयुष शैम्पू, मस्टर्ड ऑयल और पैराशूट ऑयल इसी का यूज़ करती हूँ। इसके अलावा आंवला ऑयल भी मैं कभी-कभी उसके बालों पर लगा लेती हूँ। इन चीज़ों से ही उसके बाल इतने ज़्यादा लंबे हुए हैं, इतने स्ट्रॉन्ग हैं, इतने हेल्दी हैं, बालों की लेंथ इतनी अच्छी है। इसके अलावा कोई भी एक्सपेंसिव प्रोडक्ट का मैं कभी भी उसके बालों पर यूज़ नहीं करती हूँ। अगर आप अपने बालों की अच्छी केयर करना चाहते हैं तो आप ये वाला ऑयल ज़रूर ट्राई करके देखिए। समर में मस्टर्ड ऑयल अपने बालों पर लगाइए, अच्छी तरह से अपने बालों पर ऑयलिंग कीजिए, ब्रेड बनाकर रखें, खुले बाल बहुत कम छोड़िए। जब आपको कहीं बाहर जाना है, किसी कोई फंक्शन अटेंड करना है, तब आप खुले बाल छोड़िए, अदरवाइज़ आप बालों को कवर करके रखिए तो आपके बाल बहुत ही जल्दी लंबे होंगे, हेयर फॉल की प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। तो देखिए गाइस, जशन के अब मैं लेंथ, बालों की लेंथ पर अच्छी तरह से ऑयलिंग कर रही हूँ। ऑयलिंग करने से ना मुझे टेंगल्स रिमूव करने में बहुत ज़्यादा आसानी हो जाती है। ड्राई हेयर में तो टेंगल्स मैं बिल्कुल भी रिमूव नहीं कर सकती, और जब मैं उसके हेयर वॉश करती हूँ आफ्टर हेयर वॉश तो उसके बालों में टेंगल्स बहुत ज़्यादा होते हैं। जशन को हेयर फॉल की प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं होती है, बिल्कुल भी नहीं है उसे हेयर फॉल की प्रॉब्लम। बट जब टेंगल्स रिमूव करते हैं तो थोड़े बहुत बाल तो निकलते ही हैं, अदरवाइज़ उसे हेयर फॉल की प्रॉब्लम, डैंड्रफ, ईचिंग ऐसी कोई भी प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं है। बिल्कुल नीट एंड क्लीन उसके हेयर हैं, बिल्कुल स्ट्रॉन्ग हेल्दी हेयर हैं उसके। तो गाइज़ जशन की ऑयलिंग करने के बाद मुझे टेंगल्स रिमूव करने हैं, उसके बाद उसका जूड़ा करना है। जैसे कि वो एक सिख बॉय है तो रूटीन में वो जूड़ा करके ही रखता है, कभी भी किसी भी हेयर स्टाइल में मैं उसे नहीं रखती हूँ। तो गाइज़ जशन की ये वीडियो को आप सब बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, बहुत अच्छी लगती है आपको जशन की वीडियो, बट आप वीडियो को लाइक बिल्कुल नहीं करते और चैनल को सब्सक्राइब तो बिल्कुल भी नहीं करते। मैं अपनी हर वीडियो में आपको कहती हूँ कि वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप बस आपको एक लाइक का बटन ही क्लिक करना है। तो देखिए ऑयलिंग करने के बाद अब मैं टेंगल्स रिमूव कर रही हूँ। टेंगल्स रिमूव करने के लिए बहुत आराम आराम से मैं उसके बालों पर Combing करती हूँ। बालों को मैंने एक हाथ से ज़ोर से टाइट किया हुआ है, फोल्ड किया हुआ है ताकि उसे बिल्कुल भी पेन ना हो। थोड़े थोड़े बालों पर मैं टेंगल्स रिमूव करके नीचे की तरफ आती रहती हूँ। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि किस तरह से मैं उसके बालों में टेंगल्स को रिमूव कर रही हूँ।
सबसे मुश्किल जो है वो यही है कि जब वो फर्स्ट वॉश होता है ना, उसके बाद वाले जो टेंगल्स होते हैं वो मुझे निकालने बहुत ज़्यादा मुश्किल लगते हैं। वैसे पूरा वीक इतने टेंगल्स उसके बालों में नहीं होते हैं, वो जूड़ा करके रखता है, ब्रेड बनी होती है तो थोड़े बहुत टेंगल्स होते हैं। आफ्टर हेयर वॉश टेंगल्स उसके बालों में बहुत ज़्यादा होते हैं। विंटर्स में तो मैं पैराशूट ऑयल ही यूज़ करती हूँ अपने बालों पर भी, अपने बच्चों के बालों पर भी। इसकी फ्रेगनेंस बिल्कुल माइल्ड है, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट कलर है इसका, कोई भी इसमें कलर नहीं है। तो मुझे तो ये वाला ऑयल पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद है, इसके रिज़ल्ट बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, तो आप ज़रूर ट्राई करके देखिए। अगर आप एमवे कंपनी का पैराशूट ऑयल यूज़ करेंगे ना, वो भी बहुत ही अच्छा ऑयल है, hundred percent pure coconut oil से वो वाला ऑयल तैयार किया गया है प्योर कोकोनट से। उसके भी रिज़ल्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं, आप वो वाला ऑयल ज़रूर ट्राई करके देखिए। तो गाइज़ इसी तरह से मैंने जशन के ऑयलिंग की है, Heavy Hair Oiling एक तरह से की है, क्योंकि उसके बालों में बहुत ज़्यादा ऑयल लगता है। टेंगल्स को मैंने, आप देख सकते हैं कि इस तरह से बालों को एक हाथ से फोल्ड करके फिर मैंने टेंगल्स रिमूव किए हैं, ताकि उसे ज़्यादा पेन ना हो और टेंगल्स भी ईज़िली रिमूव हो जाएं। इसके बाद मुझे जशन के जूड़ा करना है, पटका वेयर करना है उसे। सबसे मुश्किल मुझे टेंगल्स रिमूव करना ही लगता है, क्योंकि बाल हैवी बहुत ज़्यादा हैं, मतलब बहुत मुश्किल होता है उसके बालों में टेंगल्स रिमूव करना। तो देखिए गाइस, सभी टेंगल्स मैंने अच्छी तरह से रिमूव कर लिए हैं। होप गाइस आपको ये वाली वीडियो जशन की बहुत अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को कर दे सब्सक्राइब। तो चलिए गाइस, मिलूंगी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye.